तो हम बात करेंगे खाद को किस प्रकार हमें धान की फसल में देना है। धान की फसल में खाद देने का आपको बहुत ही सीधा और सरल तरीका आपको इस वीडियो में बताऊंगा और कंसे के लिए आप क्या उपयोग करें, आने वाले इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे कि किस प्रकार कंसों का जो फुटाव है आपकी धान की फसलों का होगा और आपका उत्पादन अधिक होगा। बात कर रहे हैं धान की फसल में सबसे पहले खाद की। सबसे पहले हम बात करते हैं डीएसआर मेथड, मतलब डायरेक्ट सीडेड जो राइस होती है, पैडी होती है, जो सीधी बुआई किसान करते हैं उसमें तो किसान जो है अपने अनुभव के अनुसार खाद डाले। आपको आपके क्षेत्र के अनुसार, आपके मिट्टी के अनुसार आपको ज़्यादा अनुभव होगा। आज हम कुछ आ, रिसर्च के बाद हम इस खाद का शेड्यूल आपको दे रहे हैं कि इस प्रकार आप खाद डालेंगे तो आपकी जो ज़मीन जो है उपजाऊ रहेगी, मिट्टी को कोई नुकसान नहीं होगा और आपकी जो आने वाली पीढ़ी भी इस खेत इस खेत में अच्छे से खेती कर पाएंगी। खेत तैयारी करने के समय जब भी आप धान की खेती करते हैं, खेती करने से पहले आप गर्मी के समय में या गोबर की खाद चार से पाँच टन एक एकड़ के हिसाब से डालें, आपकी जो मिट्टी है बहुत ही जानदार रहेगी, उपजाऊ रहेगी। इसका उपयोग ज़रूर करें। हम किसान जो है रासायनिक उर्वरक का उपयोग कर रहे हैं, जिससे हम इन जो गोबर खाद है इनका उपयोग नहीं कर रहे हैं, जिससे सॉइल में जो सी एन रेशियो है, कार्बन और नाइट्रोजन का रेशियो जो है बहुत ही आ, कम हो गया है। कार्बन जो है हमारे सॉइल में कम हो गया है और नाइट्रोजन, यूरिया का अधिक उपयोग करने से हमारी जो खेतों में नाइट्रोजन की जो मात्रा है बहुत ज़्यादा हो गई है, जिससे सॉइल में जो हार्डनेस है हो गई है। सॉइल में जो केचुआ है, केचुआ है हमारी खेतों में वो नहीं दिखती है, उपजाऊ जो है मिट्टी की नहीं है, बीमारियां बहुत आ रही है। तो ये सब जो कारण है, हम अधिक मात्रा में जो खाद का उपयोग करते हैं, तो जो हम गोबर खाद का उपयोग करते हैं उसमें कार्बन भरपूर मात्रा में होती है और हमारी सॉइल की जो फर्टिलिटी है बहुत ज़्यादा बढ़ती है। तो इसको आप खेत में लगभग एक एकड़ में चार से पाँच टन गोबर की खाद अगर उपयोग करते हैं तो आपके खेतों में जो जान है, खेती की जो जान है, मिट्टी में जो जान है वो बची रहेगी। बात करते हैं डीएसआर मेथड में किस प्रकार हमें खाद को देना चाहिए। पहले खाद की बात करते हैं किसान भाइयों, प्रथम खाद में आपको देना होगा DAP, urea, potash. DAP, urea, potash जो है इस इसकी मात्रा हम बात करते हैं एक एकड़ में प्रथम खाद में आपको डीएपी देना होगा एक बोरी, एक बोरी डीएपी, 20 किलो यूरिया और 15 किलो जो पोटास की मात्रा है आपको प्रथम खाद में देना होगा। प्रथम खाद आपको बुआई वाली जो धान होती है 25 से 30 दिन के अंतर्गत आपको देना होगा और इसमें आप एक अच्छी जो माइकोराइजा है या ग्रोथ बनाने के लिए जो आती है, इसका वीडियो हम आगे बनाएंगे। आप आने वाली वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, तो उसकी जानकारी आने वाले वीडियो में देंगे। आज बात कर रहे हैं खाद के बारे में। ये चीज़ें हैं आपको डालनी होगी पहले खाद में, जो 25 से 30 दिन की अवस्था में। दूसरे खाद में हम डालेंगे किसान भाइयों लगभग 22 से 25 दिन के अंतर्गत में। इसमें आपको जो डीएपी की जो पूरी मात्रा है पहले खाद में देना होगा। यूरिया को जो डोज है हमको तीन बार हमको देना होगा, तीन स्प्लिट डोज में। अब दूसरा यूरिया हम देंगे हम 25 दिन बाद आपको 20 किलो यूरिया और उसके साथ आपको देना होगा जिंक। जिंक को हम पहले खाद के में इसलिए नहीं दिए क्योंकि उसमें हम डीएपी मिला रहे हैं। डीएपी के साथ जिंक को मिलाकर नहीं डालना है क्योंकि फास्फोरस और जो जिंक है मिलकर जिंक फॉस्फेट बनाती है, जिस इस अभिक्रिया के कारण जो खाद जो है हमारी जो डीएपी है काम नहीं कर पाती और जिंक भी जो जिंक फॉस्फेट बन जाती है, जिसकी वजह से न्यूट्रल होकर खाद दोनों खाद हमारे कोई काम की नहीं रह जाती। तो इसके बाद हम दूसरे खाद में हम देंगे यूरिया 25 दिन बाद, उसमें जिंक डालेंगे और उसमें तना छेदक की कोई भी दवाई का उपयोग हम करेंगे। तना छेदक के लिए दानेदार मार्केट में बहुत सारा आती है, हम आगे वीडियो में भी आपको अच्छी अच्छी दवाइयों की जानकारी देंगे। बात करते हैं तीसरे खाद की, तो बुआई वाली धान में आपको 25 से 30 दिन बाद जो तीसरे खाद जो है लास्ट खाद आपको देना होगा 20 किलो यूरिया, 20 किलो पोटास और उसके साथ कर्टाप हाइड्रोक्लोराइड जो 4% आती है जीआर फॉर्म में, इसका उपयोग करें ताकि तना छेदक की जो समस्या लास्ट में होती है जिससे प्रोडक्शन लॉस होता है वो नहीं होगा। इन तीनों खादों को आ, मिलाकर आप लास्ट में उपयोग करें, आपको बहुत बेहतर रिजल्ट मिलेगा। बात करते हैं आ, बहुत सारे किसानों की जो अनुभव है अलग-अलग है, आप किस प्रकार खाद डालते हैं आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। ट्रांसप्लांटेड राइस में हम किस प्रकार खाद दें या हाइब्रिड धान में हम किस प्रकार खाद दें। तो अभी जो मैंने बताई है तो हाइब्रिड धान जो की खेती है वो रोपा पद्धति से, रोपा पद्धति से होती है, रोपा लगाकर होती है। तो उसमें आप जो डोज है दस-दस किलो बढ़ाएंगे सभी खाद का। तो सबसे पहले बात करते हैं रोपा वाली खेत में, तो रोपा लगने के ट्रांसप्लांटिंग होने के सात से आठ दिन बाद आपको खाद देना होगा। बहुत से किसान रोपाई से पूर्व जो है डीएपी का छिड़काव कर देते हैं, वो अपना अपना अनुभव है, लेकिन जब भी हम खाद का उपयोग सात से आठ दिन में करेंगे तो जो रूट्स है वो सॉइल में अटैच हो जाएगी, पकड़ बन जाएगी, तब वो पूरे खाद को एब्जॉर्ब कर पाएगी। बात कर रहे हैं डीएपी की कितनी मात्रा होगी रोपा वाली धान में, तो आपको 50 किलो डीएपी और 50 kilo SSP single super phosphate rock जिसको राखड़ के नाम से लोग जानते हैं, इसका 50 किलो और डीएपी 50 किलो। यूरिया आपको 20 किलो लेना होगा, पोटास आपको 15 किलो लेना होगा। इसके साथ आपको कोई भी एक ग्रोथ के लिए दवा का उपयोग करना होगा, जिसमें आप माइक्रोराइजा डाल सकते हैं या अन्य कोई भी दवा आप मैं आने वाली वीडियो में बताऊंगा, उसको आप देखकर अच्छी कंसा मारने के लिए दवा का उपयोग कर सकते हैं। दूसरा खाद आप कब डालेंगे? 25 दिन बाद। पहला खाद के डालने के 25 दिन बाद दूसरा खाद डालेंगे, जिसमें आप डालेंगे यूरिया 20 किलो, यूरिया 20 किलो, उसमें आपको डालना होगा जिंक। जिंक के साथ मिलाकर आप डालेंगे तना छेदक के लिए दवा। तना छेदक के लिए भी दवा की जानकारी आने वाले वीडियो में मिलेगी, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद आप तीसरा खाद डालेंगे किसान भाइयों, दूसरा खाद डालने के 25 से 30 दिन बाद, इस 25 से 30 दिन बाद आप खाद डालेंगे 20 किलो यूरिया, 20 किलो पोटास। इसके साथ कोई भी अच्छी करटाप जो आती है दानेदार, उसका उपयोग करें। इससे आपको खाद का जो शेड्यूल है बहुत ही अच्छा रहेगा और आपकी धान की फसल स्वस्थ रहेगी। और इस खाद शेड्यूल का उपयोग जो है, जो नए किसान जो कर रहे हैं धान की खेती, इसका, इस खाद को, इस खाद का शेड्यूल लेकर लिख लीजिए आपको कब कब कितना खाद डालना है। और इस मुताबिक अगर आप खेत करें, खेती करेंगे तो आपकी जो मिट्टी की जो उपजाऊ क्षमता है भरपूर रहेगी, आपका उत्पादन अच्छा मिलेगा और आपको आने वाले पीढ़ी के लिए जो मिट्टी है आपकी स्वस्थ रहेगी। आशा करता हूँ इस वीडियो को आप समझ पाए होंगे। और कोई भी प्रकार की जानकारी अगर आप चाहते हैं तो कमेंट्स में कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट्स करें, आपके कमेंट्स का जवाब हम ज़रूर देंगे। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री राम, वंदे मातरम।